हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम Uttarakhand के समूह गांव में जो previous year paper हुआ था पटवारी और लेखपाल का, उसको हम सॉल्व करेंगे। इस वीडियो में आपको बता दूं, जो पहले वाला पेपर हुआ था जो बाईस पाँच दो हज़ार सोलह को हुआ था, इसमें जो नंबर ऑफ क्वेश्चन थे वो दो सौ थे, लेकिन जो आप पेपर होगा इसका उसमें हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, जिसमें से फोर्टी नंबर का आपका जीके आएगी, वो भी Uttarakhand की। तो मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में आप सिर्फ Uttarakhand Uttarakhand के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। मैं आपको बता दूं, इसमें जो भी क्वेश्चन आएंगे उसको आप नोट डाउन भी करते रहना, इसलिए आप अपने साथ कॉपी और पेन जरूर रखना। तो सबसे पहले क्वेश्चन है, Uttarakhand प्रदेश में कौन से फल की पैदावार नहीं होती? तो आपको इसका आंसर बताना है, सेब की या लीची की या माल्टा की या नारियल की। तो आप इसका करेक्ट आंसर बताना, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है नारियल की नहीं होती है। बाकी सेब और लीची और माल्टा Uttarakhand में होती है पैदावार, और नारियल नहीं होती है। तो अब इसमें से जो नारियल ये कहाँ होता है ये आपको पता, पता होना चाहिए, तो पता होना चाहिए नारियल की सर्वाधिक खेती कहाँ पर होती है ये आपको पता होना चाहिए। इसमें होती है केरल में, ये आपको नोट डाउन करना है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, राधा भट्ट द्वारा रचित पुस्तक का नाम क्या है? ये आपको बताना है। इस ऑप्शन नंबर ए हिमालय, या ऑप्शन नंबर बी हिमालय के दर्शन, या ऑप्शन नंबर सी हिमालय की बेटी, या ऑप्शन नंबर डी हिमालय की चोटी। ये आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हिमालय की बेटी है, ऑप्शन नंबर सी। अब जान लेते हैं राधा भट्ट के बारे में। राधा भट्ट अल्मोड़ा के रहने वाले थे और ये राधा भट्ट गांधीवादी विचार वाला थे और इन्हें राधा दीदी भी कहा जाता था। अब अगला क्वेश्चन है, ये जीके का है क्वेश्चन, किदम्बी श्रीकांत का संबंध किस खेल से है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है, बैडमिंटन, क्रिकेट, फुटबॉल या हॉकी। ये आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर है बैडमिंटन। अब जान लीजिए किदम्बी श्रीकांत कौन थे। ये बेसिकली आंध्र प्रदेश के रहने वाले थे। इनका जन्म हुआ था सात फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को। ये आपको नोट डाउन करना है कि इनका जन्म कहाँ हुआ था। ये आंध्र प्रदेश में इनका जन्म हुआ था, खूंट जिले में, और इनका जो जन्म हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नंदा राज यात्रा से संबंधित है, तो इसका आपका आंसर बताना है। ऑप्शन नंबर एक है Chausingiya Khatu, Chhatoli, option number B Chhatoli, और ये ए या बी दोनों या इनमें से कोई नहीं, ये आपको बताना है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, ये दोनों ही। इसके बारे में कुछ फैक्ट जान लीजिए। जो ये नंदा राज यात्रा है ये नंदा देवी से संबंधित है, और जो इसका यात्रा जो स्टार्ट होती है वो नौटी गांव से शुरू होती है, और जो छतोली, चौसिंगिया खाटू इन स्थानों से होकर गुजरती है नंदा देवी की यात्रा। और जो बेसिकली ये बारह वर्ष में मनाया जाता है। अभी जो ये यात्रा स्टार्ट हुई थी वो दो हज़ार चौदह में हुई थी। अब जो दूसरा होगा वो दो हज़ार में इसकी यात्रा स्टार्ट होगी, ये आपको याद रखना है। अब अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने प्रथम सत्याग्रह अभियान चलाया था, ये आपको बताना है। चंपारण से या मुंबई से, इलाहाबाद से या इनमें से कोई नहीं, ये आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर है चंपारण से अभियान चलाया गया था। इसके जो इम्पोर्टेंट फैक्ट होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जो ये अभ्यारण्य था 1917 में इसको स्टार्ट किया गया था नील किसानों के समर्थन के लिए। जो बिहार का जो पश्चिमी चंपारण है वहाँ से इसको शुरू किया गया था इस आंदोलन को। और जो महात्मा गांधी थे इन्होंने इस आंदोलन में जो तीन कठिया प्रथा का विरोध किया था, ये भी आपको नोट डाउन करना है कि तीन कठिया प्रथा का विरोध किसने किया था, ये भी आपको नोट डाउन करके रखना है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनको आप अच्छी तरह से नोट डाउन करके इनको रिवीजन जरूर करना। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लोक वाद्य Uttarakhand से संबंधित है, ये आपको बताना है। ढोल, मस्कबीन या हुड़का, ये ये सभी। इसका आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर ये सभी होगा। जो ढोल, मस्कबीन और हुड़का ये सभी Uttarakhand के प्रमुख वाद्य यंत्र हैं। और जो ये मस्कबीन है जो नेपाल के सटे जो गांव होते हैं वहाँ पर ये वाद्य यंत्र का प्रयोग ज़्यादा किया जाता है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, ढोला पाल के आंदोलन का संबंध किससे था? इस, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिल्पकार, चरवाहों के लिए या बुनकरों के लिए या इनमें से कोई नहीं, ये आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, शिल्पकार के लिए। अब इसके जो डोला पालकी है इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लीजिए। जो डोला पालकी आंदोलन था इसकी जो शुरुआत हुई थी वो पौड़ी गढ़वाल से हुई थी और 1941 में इसकी शुरुआत हुई थी, ये आपको नोट डाउन करना है। और जो डोला पालकी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था ये आपको पता होना चाहिए। ये क्या था, जयानंद भारती जी ने, जयानंद भारती जी ने किया था, ये आपको नोट डाउन करना है। जयानंद भारती जी ने डोला पालकी आंदोलन की शुरुआत की थी और इनकी जो कहाँ से हुआ था ये आपको पता होना चाहिए था, पौड़ी गढ़वाल से, और 1941 से इसकी शुरुआत हुई थी, ये आपको पता होना चाहिए। इसको आप नोट डाउन करके जरूर रखना। अगला क्वेश्चन है, प्रद्युमन शाह नरेश के युद्ध में गोरखाओं के विरुद्ध लड़ते हुए शहीद हुए थे। कौन सा युद्ध था जिसके विरुद्ध में जो प्रद्युमन शाह थे वो शहीद हो गए थे, ये आपको पता होना चाहिए था। ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था, काफ़ी बार पूछा गया है एग्जाम में। ऑप्शन नंबर ए है जो श्रीनगर, और ऑप्शन नंबर बी है खुड़बुड़ा, और ऑप्शन नंबर सी है अल्मोड़ा, और इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी है। ये भी काफ़ी इजी था लेकिन ये काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है, ये आपको पता होना चाहिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है खुड़बड़ा होगा। खुड़बड़ा नामक स्थान पर ही ये जो एक खुड़बड़ा युद्ध हुआ था और जिसमें प्रद्युमन शाह नरेश की मृत्यु हो गई थी। और जो ये युद्ध हुआ था वो किसके साथ हुआ था, गोरखाओं के साथ हुआ था, ये आपको पता होना चाहिए। अब जान लीजिए प्रद्युमन शाह के बारे में। इनका जो टाइम पीरियड था सत्रह सौ चौरासी से सत्रह सौ चौरासी से अठारह सौ पाँच तक, तो आपको पता होना चाहिए। और जो खुड़बड़ा का युद्ध हुआ था वो कब हुआ था ये आपको पता होना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन है, गलत युग्म का चयन कीजिए। पंतनगर हवाई अड्डा नैनीताल, गौचर हवाई अड्डा उत्तरकाशी, नैनी सैनी हवाई अड्डा पिथौरागढ़। ए और बी गलत युग्म है, ये आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी है, गौचर हवाई अड्डा। ये उत्तरकाशी में नहीं होकर ये है चमोली में। ये आपको नोट डाउन करना है कि गौचर हवाई अड्डा कहाँ पर है, ये है चमोली में।
और बाकी जो पंतनगर हवाई अड्डा नैनीताल और नैनी सैनी हवाई अड्डा पिथौरागढ़, ये आपको नोट डाउन करने हैं। कैसे भी करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नैनी हवाई अड्डा कहाँ पर है, ये आपको पता होना चाहिए पिथौरागढ़ पे। और ऐसी पंतनगर हवाई अड्डा कहाँ पर है, ये आपको पता होना चाहिए नैनीताल में। तो इस तरह आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, लखवाड़ बाँध किस नदी पर बना हुआ है? भागीरथी नदी पर, यमुना नदी पर, रामगंगा नदी पर या काली नदी पर? तो इसका करेक्ट आंसर है यमुना नदी पर। ये आपको पता होना चाहिए कि यमुना नदी पर लखवाड़ बाँध स्थित है। आप देहरादून का मैप बनाओगे कुछ इस तरह का, तो जो इधर के साइड है यहाँ पर ही है लखवाड़ बाँध, इधर के साइड नहीं। और जो लखवाड़ बाँध परियोजना है इसमें जो 300 मेगावाट की जल विद्युत परियोजना है, यह भी आपको नोट डाउन करना है कि लखवाड़ बाँध का जल विद्युत परियोजना कितनी है, 300 मेगावाट की। और ये कहाँ पर है? यह है देहरादून में। यह भी आपको नोट डाउन करना है, देहरादून में है लखवाड़ बाँध परियोजना, यमुना नदी के किनारे। अब अगला क्वेश्चन है, Uttarakhand के राज्यपाल कौन थे? Nityanand Swami, doctor K K K Pal, Surjit Singh Barnwal, doctor Ajit Qureshi. तो इसका करेक्ट आंसर है Uttarakhand के प्रथम राज्यपाल कौन थे? ये थे नित्यानंद स्वामी। और टाइम पीरियड था 9 नवंबर 2000 से 7 जनवरी 2003 तक। 9 नवंबर 2000 से 7 जनवरी 2003 तक। ये आपको नोट डाउन करना है, इनका टाइम पीरियड भी पूछा जा सकता है। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि वर्तमान में हमारे राज्यपाल कौन है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों आपको ये छोटी सी वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताना। और जो इसके अगले क्वेश्चन है वो मैं आपको अगले वीडियो में कवर कराऊंगा, तो आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। और जो इसका पार्ट सेकंड आएगा तो आपको उसको भी देखना है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताना। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।